इजाज ने किया पवित्रा को हग जी हा इनकी कैमिस्ट्री कुछ ऐसी है जो कि कहीं तो कहीं एकसेप्ट नहीं करते हैं लेकिन वो पता चलता है कि कुछ तो है अब कल भी कुछ ऐसा ही हुआ जब पवित्रा काफी जादा परिशान हो गई आपको बता दें कि जो एजास खान है वो तो रेड जोन से बाहर आ गई है लेकिन पवित्रा अभी भी अंदर है और वहाँ पे राहुल वैद्य जान कुमार सानू और निकी तंबोली भी रह रहे हैं अब इसी विच क्या होता है कि जान कुमार सानू की लडाई हो जाती है रा राहुल की बातें अब जब ये सब हो रहा होता है तो पवित्रा काफी जादा परिशान हो जाती है और वो रोने भी लगती है उसके बाद शायद जान या राहुल में से कोई एक किसी को ढखका दे देता है जिसके बाद पवित्रा और भी गुसा जाती है और वो जाके कहती है कि कोई एक दुसरे को हिट नहीं करेगा और वो इस बात को राहुल वैद्य को भी जाकर समझाती है और कहती है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए अब इसी के बाद एजास खान उन्हें हग कर लेते हैं जब वो रोती है तो उनका सहरा बनते हुए वो नजर आते हैं उनको समझाते हैं कि उनको राहुल को बताना है उनकी हर हरकतों पे नजर रखकर उनको अच्छे से समझाना है और वो काफी सपोर्टिव लगते हैं जब वो पवित्रा को समझाते हैं और पवित्रा को भी काफी अच्छा लगता है जिस तरीके से अजास उन्हें हग करके सम